हेलो फ्रेंड्स, शुरू करते हैं मध्यकालीन भारत, जिसके अंतर्गत हम लोग दिल्ली सल्तनत को पढ़ाए थे, जिसमें गुलाम वंश तक हुआ था। तो उसके आगे शुरू करते हैं खिलजी वंश। इसने बारह सौ नब्बे से लेकर बारह सौ तेरह सौ बीस तक शासन किया और इसका संस्थापक जो था वो है जलालुद्दीन खिलजी। राजधानी था इसका किलोखड़ी में और जलालुद्दीन खिलजी की हत्या जो किया था वो है अलाउद्दीन खिलजी। इसने अलाउद्दीन जलालुद्दीन खिलजी खिलजी का भतीजा और दामाद था अलाउद्दीन खिलजी। इसने स्वयं को सिकंदर ईसानी कहा। इसने श्री फोर्ट का निर्माण करवाया मंगोलों के हमले से बचने के लिए और मंगोलों का अधिक आक्रमण जो हुआ था इसी के शासनकाल में हुआ था, अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल में। इसका सेना सुधार देख लेते हैं। इसने सेना को अस्थायी बना दिया और, और उसे नगद वेतन दिया। इसने सेना में दाग प्रथा यानी घोड़े का मार्का सील जो होता है वो आरंभ करवाया। इसने सेना में हुलिया स्केच सैनिकों का वो प्रथा आरंभ करवाया था। कर सुधार देखते हैं, टैक्स रेवेन्यू रिफॉर्म। कर सुधार में इसने सिकंदर ए मुस्तखराज का पद बनाया करों की वसूली के लिए। ठीक है, इसने तीन जो कर लगाया था वो है पहला चरी, चरी में होता है चरागाह कर, दूसरा था गड़ी, वह घर कर टैक्स लगा था वो होम पे, तीसरा है कड़ी यानी सामुदायिक कर, चरागाह कर, घर कर और सामुदायिक कर, तीन कर लगाया था इसने। इसने बाजार में सुधार किया था, मूल्य नियंत्रण और राशनिंग प्रणाली की शुरुआत की थी। सहाना ए मंडी, सहाना ए मंडी, गुणवत्ता निरीक्षण, दीवान ए रियासत, व्यापारियों को नियंत्रित करने के लिए इसने ये पद बनाया था। इसके आगे देखते हैं मलिक कफूर। ठीक है, हजार दिनारी, हजार दिनारी मतलब इसे हजार दिनारी में खरीदा गया था मलिक कफूर को। इसने इसका सेनापति था जो दक्षिण भारत को जीता। यह दिल्ली सल्तनत का प्रथम शासक था जिसने खलीफा को इनकार किया, जिसने खलीफा को इनकार किया था अलाउद्दीन खिलजी ने। इसको मलिक कफूर द्वारा जहर दिया गया था। मलिक कफूर इसका सेनापति जो था उसने ही जहर दिया जिससे उसकी मृत्यु हो गई। इसका पुत्र जो था मुबारक खिलजी अयोग्य था और उसने स्वयं को खलीफा स्वयं को ही खलीफा घोषित कर लिया था। तो इसके बारे में देखते हैं खिलजी वंश के बारे में। इस अलाउद्दीन खिलजी था उसका एम्बिशन था सिकंदर ए सानी।
और आर्मी उसके लिए रिफॉर्म, आर्मी रिफॉर्म किया, फिर रेवेन्यू रिफॉर्म किया, बेटर रेवेन्यू के लिए इसने मार्केट रिफॉर्म शुरू किया। ठीक है, इसके दरबार दरबार में अमीर खुसरो थे और इसने क्या क्या निर्माण करवाया, तो इसने अलाई दरवाज़ा, उसके बाद से श्री फोर्ट, हौज खास, जमात खान मस्जिद और हर हज़ार खम्बा महल का भी निर्माण करवाया था। ठीक है, नेक्स्ट देख रहे हैं। नेक्स्ट है तुगलक वंश, जिसने चौरानवे वर्ष तक यानी 94 ईयर तक शासन किया था, जो दिल्ली सल्तनत में सबसे अधिक शासन तुगलक वंश के द्वारा किया गया था। तो इसका संस्थापक देख लेते हैं, गयासुद्दीन बलबन, गैस सॉरी गयासुद्दीन तुगलक संस्थापक था इसका। इसे गाजी मलिक भी कहते थे, इसे पुराना नाम था। ठीक है, इस, इसने तुगलकाबाद की स्थापना की थी। यह दिल्ली सल्तनत का ये पहला ऐसा शासक था जिसने नहरों का निर्माण आरंभ कराया, यानी शुरू करवाया था, आरंभ करवाया। इसका सूफी संत निजामुद्दीन औलिया के साथ मतभेद हो गया, इसकी मृत्यु अफगान के समीप हो गई। ठीक है, अब इसके बाद मोहम्मद बिन तुगलक आता है, M B T Muhammad bin Tughlaq short name हो गया। इसका वास्तविक नाम था जौना खान। इसका उपाधि देख लीजिए थोड़ा एक बार, वो है पागल राजा, दयालु हृदय, विरोध भाषाओं विरोधाभासों का मिश्रण, आदर्शवादी। प्रमुख कार्य इसने क्या किया उसको एक बार देखा। इसने सांकेतिक मुद्रा को आरंभ करवाया। इसने खुरासान एवं कराची पर हमला किया था। पद इसने क्या बनाया था, दीवान ए कोही, कृषि के लिए, एग्रीकल्चर के लिए, और दोआब जो है दो नदियों के बीच की जो भूमि होती है उस पर टैक्स बढ़ाया। यह राजधानी को दिल्ली से देवगिरी, राजधानी को दिल्ली से देवगिरी उसने ट्रांसफ़र किया था, जो दौलताबाद में है, जो असफल रहा। उसके बाद इब्न बतूता इसी के समय मोरक्को से भारत आया था। उसका बुक जो है रेहला, इसमें इसका डिस्कस का वर्णन किया है। मोहम्मद बिन तुगलक जो था दर्शन शास्त्र में निपुण था। यह अपनी अव्यावहारिक नीतियों के कारण एक राजा के रूप में सफल रहा। उसके बाद आता है शासक वो है Firoz Shah Tughlaq, F S T, Firoz Shah Tughlaq. इसने दिल्ली सल्तनत का अकबर कहते हैं इसे। पद क्या बना था? दीवान एक खैरात, ज़रूरत एवं गरीबों के लिए, दारुल शिफा, धर्मशास्त्र हॉस्पिटल यानी चैरिटेबल और हॉस्पिटल के लिए, दीवान ए बदगान, यहाँ बदगान होगा, दासों के लिए बनाया था, गुलामों के लिए। इसी के शासन में सबसे अधिक गुलाम थे फिरोज शाह तुगलक। ठीक है, इसने जकात आम लोगों से, खराज खेती से और खुम्स लूटा हुआ माल पर टैक्स लगाया था। यह दिल्ली सल्तनत का प्रथम शासक था जिसने बड़े पैमाने पर नहरों का आरंभ वो निर्माण करवाया था, बड़े पैमाने पर। शुरू दूसरा किसने किया, शुरू भी बताया था आपने, मैंने बताया था आपको। और उसने कर टैक्स क्या लगाया था, हक ए शर्म, सिंचाई कर लगाया था टैक्स के लिए। जो भी नहर बनवाया था उसके आसपास जो खेती के लिए ज़मीन था उस पर टैक्स लगाया था। इसने जौनापुर, ठीक है, अपने भाई जौना खां की याद में हिसार, फिरोज शाह कोटला, फिरोजपुर और फिरोजाबाद की स्थापना की थी। यह अशोक के अभिलेखों को मेरठ और टोपड़ा से वापस दिल्ली लाया। यह दिल्ली सल्तनत का प्रथम शासक था जिसने सर्वाधिक सिक्के चलाए। इसने अपनी आत्मकथा ऑटोबायोग्राफी फतुहात ए फिरोज शाही लिखा, फतुहात ए फिरोज शाही जो फारसी में है। यहाँ पे देखिए तैमूर का भारत पर हमला हुआ तेरह सौ अंठानवे ईस्वी में नसरुद्दीन मोहम्मद के समय। नसरुद्दीन मोहम्मद तुगलक वंश का अंतिम शासक था। तो अब आता है सैयद वंश, इसके बारे में थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। संस्थापक था खिलजी खान, खिज्र खान भी कहते थे इसको। और इम्पोर्टेंट बात है कि एकमात्र शिया वंश था दिल्ली सल्तनत का शिया वंश। अंतिम शासक था अलाउद्दीन आलम शाह। तो अब आता है लोदी वंश, पांचवा वंश जो है अंतिम वंश है ये दिल्ली सल्तनत का। ये प्रथम अफगान वंश था लोदी वंश। तो इसे देखते हैं। संस्थापक था बहलोल लोदी और इसका पुत्र था सिकंदर लोदी। सिकंदर लोदी के बारे में पढ़ें। इसने गुलरुखी के नाम से कविताएं लिखी।
राजधानी इसने आगरा बनाया पहली बार। सिकंदरी गज का उसने भूमि के माप के लिए एक यूनिट जो है। वास्तविक नाम था निजाम शाह। किताब लिखा था फरहंग ए सिकंदरी, लिखवाया था जो आयुर्वेद पे था। सेकंड है लोहिजात ए सिकंदरी, ये म्यूजिक पे था, संगीत पे। उसके बारे में इसके बाद जो है इब्राहिम लोदी आया था। दिल्ली सल्तनत और लोदी वंश का अंतिम शासक था ये। इसने 1526 में बाबर के साथ पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ था 21 अप्रैल 1526 में, जिसमें बाबर ने इब्राहिम लोदी को हराया था। यह सिकंदर लोदी का पुत्र था। मतलब ये हुआ कि लोदी वंश का संस्थापक था बहलोल लोदी, उसका पुत्र था सिकंदर लोदी और सिकंदर लोदी का पुत्र था इब्राहिम लोदी। ठीक है, एक सूरी वंश देख लेते हैं, उसके बाद इसे ख़त्म करेंगे। संस्थापक ये द्वितीय अफगान वंश था। प्रथम अफगान वंश लोदी वंश, द्वितीय अफगान वंश सूरी वंश। संस्थापक था शेर शाह, वास्तविक नाम था फरीद खां। उसके बाद हुआ इसका नाम शेर, जो बहार खां के द्वारा किया गया। उसके बाद इसका नाम हुआ शेर शाह। चौसा के युद्ध के बाद पंद्रह सौ उनतालीस में हुआ था। उसके बाद इसको शेर शाह की उपाधि मिला, शेर शाह। यह सड़क आजम, सड़क आजम का निर्माण करवाया था। सोनार गांव बंगाल से लेकर पेशावर एवं पाकिस्तान तक GT road, Grand Trunk Road यही है। इसने एक रुपये की मानक सिक्का आरंभ करवाया। मलिक मोहम्मद जायसी ने पद्मावत पुस्तक की रचना इसी के समय में की थी। शेरशाह ने दिल्ली के पुराने किले का निर्माण करवाया था। इसकी मृत्यु कालिंजर के युद्ध में हुई। उक्का ना उक्का नामक हथियार का प्रयोग करते समय इसने कालिंजर के का जो दीवार था उस पर उक्का अस्त्र का प्रयोग किया, लेकिन उक्का अस्त्र रिटर्न आ गया और इसे लग गया, जिससे इसकी मृत्यु हो गई। इसका मकबरा यानी टॉम्ब सासाराम बिहार में है। जिसने हुमायूं को हराया था चौसा के युद्ध में पंद्रह सौ उनतालीस में और कन्नौज पंद्रह सौ चालीस में। हुमायूं ने फिर दिल्ली पर कब्जा किया मच्छीवाड़ा युद्ध में पंद्रह सौ पचपन के बाद। तो आज के लिए इतना ही। इसके आगे नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। आप चैनल को लाइक सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।